लालो यादव परिवार का फैमिली ड्रामा बीच रख पर जाड़ी है लालो के परिवार ने अपने बहु एश्वर्या राय का समान पीक अप वैन में भरकर चंद्रिका राय के आवास पर भेज दिया समान भेजे जाने से एस्वरे राय के पिता चंद्रिका राय विफर गए उन्होंने कहा कि वो किसी भी प्रस्थिती में समान डिसीब नहीं करेंगे उन्होंने कहा कि मुझे फंसाने की साजिस हो सकती है राबडी देवी की और से भीजेगा समान में विस्पोटक हो सकता है जान वहां से जो भी रहा है मैंने देखा वीने मैं रोक दिया कि पर जब तक य कोई बात था स्टेंड है आगे करने जा रहा हूं इस तरह से हम लोगों को समान भेज करके भासाने की साजीच अपधिया या दूसरी भी इन लोगों के मन में कोई पाप हो सकता है लालू यादों के समधी चंद्रिका राय ने कहा कि ये श्वर्या राय का कागजात और मोबाइल रावडी आवास में ही है बताया जा रहा है कि महिला थाना की पूलिस ने रावडी देवी के आवास पर पहुंच कर पूछ ताच की है इधर शुक्रवार को चंद्रिका राय ने शास्त्री नेकर थाना में रावडी देवी के खिलाप केस दर्ज क्यारा दिया बहरहाल बिहार के कद्दावार राजनितिक परिवार की लडाई जारी है और लोग उत्सुकता से पूरे मामले को देख रहे हैं बीजेपी के वरिष्ट नेता रहे सुरज नंदन कुश्वाहा की प्रथम पुने तिथी समारो 29 दिसंबर को मनाई जाएगी पतना के विद्यापती भवन में होने वाले समारो में बीजेपी के वरिष्ट नेता और मंत्री उपस्थित रहेंगे इसकी जनगारी बीजेपी के वरिष्ट नेता समराग चौधरी ने दी सुरज जी का उस सुरज की किर्ण तो आज हमें मिल रही है लेकिन सुरज जी का जो हम लोग को असिरवाद मिलता था वो नहीं मिल पा रहा तो उन तमाम चीजों को हम लोग वहाँ पपनी बात को रखेंगे और जो यह समाज में जो उनका संदेश था उसको पहुचाने का प्रयास करें स्वरगिये सुरज नंदन कुशवाः बीजेपी के समर्पित नेता रहे और बीजेपी को आगे बढ़ाने में महत्वपूर्ण जिम्मेदारी נिवाई बीजेपी सुरज नंदन कुश्वाहा की पुने तिथी के बहाने वोट बैंक को साधने की कोशिश में भी जूटी हुई है ओंकारा वामे के लिए पटना से रंजित कुमार की रिपोर्ट